नमस्कार दोस्तों, जय शनिदेव। स्वागत है आप सभी का आज के अत्यंत ही महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम में। तो दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें कि स्वर्ग का दरवाजा खुल चुका है। अगले 24 घंटे के अंदर आपको मिलेगी महा खुशखबरी। दोस्तों, निन्यानवे साल बाद बना आपकी कुंडली में ऐसा महासंयोग। दोस्तों, इसके बारे में अगर आप जानोगे तो आपका रूह कांप उठेगा, क्योंकि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपकी जिंदगी में बहुत बड़ी-बड़ी घटना होने वाली है और कल के दिन आपको बहुत बड़ी-बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। दोस्तों, कल के दिन अचानक चमत्कार होगा क्योंकि स्वर्ग का दरवाजा खुल चुका है। आपके नसीब में बहुत सारा पैसा लिखा है जो कि कल के दिन आपको मिलने वाली है। जी हां दोस्तों, आपके ऊपर भगवान शनि देव की विशेष कृपा रहने वाली है। आप धन से मालामाल होने वाले हैं क्योंकि कर्म फल के देवता भगवान शनिदेव जी आपसे प्रसन्न हो चुके हैं। अब आपकी बारी है, अब आप लाखों करोड़ों में खेलेंगे और दोस्तों खूब सारा पैसा कमाओगे। आपकी पूरी जिंदगी स्वर्ग बन जाएगी। जी हां दोस्तों, क्योंकि 99 साल बाद बना ऐसा महासंयोग सात पूछते भी पैसों पर राज करेगी। जी हां दोस्तों, अब आपकी तकदीर चमकने वाली है। भगवान शनिदेव आपसे बहुत ज्यादा खुश है। दोस्तों, आपके अच्छे कर्मों का अब आपको फल मिलने वाला है। दोस्तों, आप पिछले समय अंतराल में अपने कर्म से जितना उम्मीद किए थे उनसे ज्यादा मिलेगा अब आपको। जी हां, साथ ही में आपको हम यह भी बता दें कि अब आपके अच्छे दिन भी शुरू हो चुके हैं। दोस्तों, आपने बुरे दिन में बहुत वक्त बिता दिए, अब भगवान शनिदेव जी का आशीर्वाद से आपके अच्छे दिन शुरू होने वाले हैं, या फिर यूं कहें कि हो चुके हैं। जी हां दोस्तों, अब कर्म फल के देवता भगवान शनिदेव बदलेगी आपकी किस्मत। बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरी भगवान शनिदेव आपको देने वाले हैं। दोस्तों, आपके दुखों को खत्म करने वाले हैं। भगवान शनिदेव जड़ से दूर करेंगे आपके सारे दुख, दर्द और तकलीफ को। जी हां दोस्तों, साथ ही में आपकी जानकारी के लिए आपको यह भी बता दें कि आप भगवान शनिदेव जी के आशीर्वाद को कैसे प्राप्त कर सकते हैं, आखिर आपको कौन से उपाय करने होंगे, किस मंत्र का जाप करना होगा और भगवान शनिदेव को प्रसन्न कैसे कर सकते हैं, उनकी विशेष महिमा को कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको बता दें कि शनिदेव को न्याय का देवता बताया गया है। व्यक्ति के कर्मों के अनुसार शनिदेव लोगों को उचित फल और दंड देते हैं। यदि शनिदेव की दृष्टि किसी व्यक्ति पर बिगड़ जाए तो उसे लेने के देने पड़ जाते हैं। उसकी जिंदगी परेशानियों से भर जाती है, उसे आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है। जी हां दोस्तों, मान सम्मान का नुकसान भी होता है और परिवार में क्लेश भर जाता है। वहीं किसी व्यक्ति पर शनि देवता की शुभ दृष्टि पड़ जाए तो व्यक्ति का उद्धार हो जाता है, उसकी जिंदगी खुशियों से भर जाती है, घर में आय के रास्ते बनते हैं और व्यापार या नौकरी में अच्छे योग बनने शुरू हो जाते हैं। शनिवार के दिन प्रातः स्नान कर शनिदेव की पूजा आराधना करने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं। यदि आपके जीवन में धन, नौकरी, व्यापार या निजी समस्याएं चल रही हैं तो ये है कुछ उपाय जिनसे आप शनिदेव को प्रसन्न कर सकते हैं। आइए जानते हैं शनिदेव को प्रसन्न करने के उपाय के बारे में। तो दोस्तों, आपको बता दें कि दान पुण्य करें, अर्थात गरीबों और जरूरतमंदों की मदद करने वालों पर शनिदेव की विशेष कृपा रहती है। अगर आप भी शनिदेव की कृपा चाहते हैं तो आपको भी दान पुण्य करते रहना चाहिए।
शनिदेव की कृपा के पात्र बनने के लिए जरूरतमंदों को काले चने, काले तिल, उड़द दाल और स्वच्छ कपड़े सच्चे मन से दान करते रहना चाहिए। तथा शनि यंत्र की पूजा यानी कि दोस्तों, यदि आपकी जिंदगी में धन, नौकरी या व्यापार से जुड़ी समस्याएं चल रही हैं तो प्रति शनिवार को आपको प्रातः स्नान करने के बाद शनि यंत्र की पूजा करनी चाहिए। इससे आपकी नौकरी और व्यापार से जुड़ी समस्याएं दूर होंगी और घर परिवार में समृद्धि आएगी। तथा शनि मंत्र का जाप करें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनि मंत्र का जाप करना अत्यंत लाभकारी साबित होता है। शनि मंत्र का जाप करने से शनिदेव काफी प्रसन्न होते हैं और जीवन में चल रही विपत्ति से छुटकारा दिलाते हैं। कुत्तों की करें सेवा। कहते हैं कि सभी प्राणियों के प्रति सद्भाव रखना चाहिए, लेकिन शनिदेव को खुश करने के लिए विशेष तौर पर कुत्तों के प्रति अधिक स्नेह रखना चाहिए। कुत्तों की सेवा और देखभाल करने वालों से शनि देवता हमेशा प्रसन्न रहते हैं। कुत्तों को खाना देने और उनकी देखभाल करने वालों पर शनिदेव कभी रुष्ट नहीं होते और ऐसे लोगों पर अपनी कृपा बनाए रखते हैं। साथ ही में दोस्तों, हनुमान जी की करें आराधना। बजरंग बली और शनिदेव का गहरा नाता है, दोनों के बीच मित्रवत रिश्ता है। यदि कोई व्यक्ति शनिवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करता है तो उस पर शनिदेव की विशेष कृपा बनती है। तथा शिव जी की करें पूजा। भगवान शंकर शनिदेव के गुरु माने जाते हैं, इसलिए जो व्यक्ति भगवान शिव की आराधना करता है, शिवलिंग पर तिल डालकर जल चढ़ाता है, शनिदेव सदैव उसका ध्यान रखते हैं। दोस्तों, अगर आप इस उपाय को करते हैं तो भगवान शनिदेव आपकी सारी मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगे। और दोस्तों, आप आज के इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि आगे हम आपको और भी ज्यादा लाभदायक और महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। जी हां दोस्तों, जिनको भी जानना आपको बेहद ही जरूरी है। तो ऐसे में आखिर आपको क्या करना है, सबसे पहले इस वीडियो को अंत तक देखना है और हमारे द्वारा बताए गए बातों को अपने मन में गांठ बांध कर रख लेना। जी हां दोस्तों, लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप अपने ऊपर शनिदेव भगवान का आशीर्वाद चाहते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। उसके बाद नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव महाराज जरूर लिखें। भगवान शनिदेव की विशेष कृपा आपको प्राप्त हो जाएगी। और इसी के साथ दोस्तों, अगर आप इस यूट्यूब चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आपको समस्या पर हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप उसे आसानी से देख सके। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ जान लेते हैं कि आखिर आज आपका राशिफल कैसा रहने वाला है। तो कुंभ राशि वालों दोस्तों, विद्यार्थियों के पढ़ाई या करियर संबंधी किसी समस्या का समाधान होगा। सिर्फ अपनी क्षमताओं का भरपूर इस्तेमाल करने की जरूरत है, इससे आपको सुखद परिणाम हासिल होंगे। पैतृक संपत्ति संबंधी वाद विवाद भी किसी की मध्यस्थता से आसानी से हल हो जाएंगे तथा कभी-कभी अति आत्मविश्वास की वजह से आपको नुकसान भी सहना पड़ सकता है। अपनी इस कमी पर ध्यान दें। आलस को भी अपने ऊपर हावी ना होने दें, क्योंकि इसकी वजह से कुछ उपलब्धियां हाथ से निकल सकती हैं।
तथा व्यापार में विस्तार संबंधी जो योजना काफी समय से रुकी हुई थी, आज उसे पूरा करने का उचित समय है। कोई बड़ा ऑन ऑर्डर भी मिल सकता है। आर्थिक गतिविधियों को सुधारने में ध्यान केंद्रित रखें। किसी तरह के नुकसान की भी आशंका बनी रहेगी तथा कहीं निवेश करने की योजना है तो उन पर पुनः विचार करें। इससे आप उत्तम निर्णय ले पाएंगे। प्रॉपर्टी की खरीद फरोख्त से संबंधित कार्य करने के लिए समय उत्तम है। धार्मिक गतिविधियों में रुचि बढ़ेगी। आपके व्यक्तित्व में भी निखर आएगा तथा अपनी इच्छा के विपरीत कोई काम होने से मन अशांत रहेगा। कुछ समय प्रकृति के साथ और मेडिटेशन में व्यतीत करना उचित रहेगा। युवा वर्ग को अपने करियर से संबंधित कार्यों में और अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है तथा व्यावसायिक क्षेत्र की आंतरिक व्यवस्था और कार्य प्रणाली में परिवर्तन करना आपके लिए उचित रहेगा। अपनी कार्य क्षमता को बनाकर रखना अति आवश्यक है, क्योंकि आलस्य के कारण काम रुक सकते हैं। नौकरी में चुनौतियां रहेंगी। लव पारिवारिक सदस्यों के बीच उचित सामंजस्य और प्रेम भाव बना रहेगा, परंतु विवाहेतर संबंधों का दुष्प्रभाव परिवार पर पड़ सकता है। साथ ही में दोस्तों, अपेक्षा से कम समय में काम पूरा होने से आपको आनंद मिलेगा। मित्रों के साथ वक्त बिताने का मौका मिल सकता है। नई बातों पर ध्यान जरूर दें। योजना बनाने से पहले रिस्क का अवलोकन जरूर करें। जीवन में नई शुरुआत हो रही है जो आपको प्रसन्नता देगी तथा काम में रुचि होने के बाद भी प्रगति न होने से नाराजगी बढ़ेगी। अनुभवी लोगों के साथ चर्चा करके अपनी स्थिति में बदलाव करने की कोशिश करें तथा अपने निर्णय पर अमल करने से पहले भविष्य में इनके परिणामों पर ध्यान जरूर दें। पैसों से संबंधित योजना बनाते समय दूरदृष्टि रखनी होगी। कमाई बढ़ाने के लिए किए गए प्रयत्न सफल होंगे। संयम के साथ काम करते रहें। साथ ही में दोस्तों, किसी खास विषय पर जानकारी हासिल करने में आज दिन व्यतीत करेंगे। इस समय आपके व्यक्तित्व के उत्थान संबंधी कुछ नए मार्ग प्रशस्त होने जा रहे हैं तथा किसी खास वस्तु की चोरी होने या खोने की आशंका है, इसलिए अपनी वस्तुओं को स्वयं ही बहुत अधिक संभाल कर रखें। दूसरों के प्रभाव में आकर आप कोई गलत निर्णय ले सकते हैं। बेहतर होगा कि अपनी योजनाओं को ही प्राथमिकता दें तथा कर्ज क्षेत्र में फायदेमंद एग्रीमेंट होने के योग्य है। अपने स्टाफ और सहयोगियों की सलाह पर भी जरूर ध्यान दें, जिससे आपको बेहतरीन मार्गदर्शन प्राप्त होगा। परंतु अपनी कार्य प्रणाली की गोपनीयता बनाकर रखना भी जरूरी है। और हाँ, इन बातों का भी ध्यान जरूर रखें कि थकान की वजह से निराशा हो सकती है। कमाई बढ़ाने के लिए सोच विचार करें, प्रयत्न में बदलाव करें, अपनी जिम्मेदारियां सही तरीके से निभाएं तथा आपका दिन बढ़िया रहेगा। आपके बच्चे बिजनेस में पूरा सपोर्ट करेंगे। निवेश के लिए चिंता रहेगी। कलाकारों के लिए दिन विशेष रूप से अच्छा रहेगा तथा अनुकूल ग्रह स्थिति है।
लोगों की परवाह न करके अपने मन मुताबिक कामों पर ध्यान दें। विपरीत परिस्थितियों में भी आप समझदारी से समस्या का समाधान ढूंढ लेंगे। निकट संबंधियों तथा दोस्तों के साथ संबंधों में नजदीकियां बढ़ेंगी। और हां दोस्तों, रुपए पैसों के मामले में ज्यादा दरिया दिल ही रखना नुकसानदायक रहेगा। साथ ही फिजूल की बहसबाजी में न पड़ें। अचानक ही कोई महत्वपूर्ण काम बनते बनते रुक भी सकता है। यह समय नकारात्मक परिस्थितियों से परेशान होने की बजाय समस्या का हल ढूंढने का है। साथ ही में दोस्तों, इस समय बिजनेस में कोई विभागीय जांच चल रही है तो ज्यादा सावधान रहें। कार्य क्षेत्र में कोई नया काम शुरू न करें। फाइनेंस संबंधी कार्य कर रहे लोगों से किसी प्रकार की पेपर वर्क में गलती हो सकती है, सावधान रहें तथा पुरानी बातों की वजह से डर बना रहेगा। विचारों में आ रहे बदलाव के कारण आप अपने प्रयत्न जारी रखें, सकारात्मक रहें और काम से जुड़ी बातों के लिए समय उपयुक्त है। विचारों में उतार चढ़ाव बना रहेगा तथा आज ग्रह स्थित आपको अप्रत्याशित रूप से लाभ देने वाली है। अगर कोई कोर्ट केस संबंधी मसला चल रहा है तो आज उसका फैसला आपके हक में हो सकता है। किसी राजनैतिक व्यक्ति द्वारा आपको उपलब्धि भी हासिल होने वाली है तथा यह भी ध्यान रखें कि आपकी किसी लापरवाही अथवा आलस की वजह से कोई खास काम अधूरा रह जाएगा। कभी-कभी आपकी विचारों की संकीर्णता परिवार के लोगों के लिए परेशानी का कारण बन सकती है, इसलिए अपने व्यवहार व विचारों को संयमित रखें। और हाँ, आय संबंधी योजनाएं बनेंगी। परिवार के लोगों की भी दिलचस्पी आपके कामों को नई दिशा दे सकती है। फाइनेंस संबंधी काम बहुत ध्यान से करें। कुछ गलतियां होने की भी आशंका है। युवाओं का कोई लक्ष्य पूरा होगा तथा पारिवारिक वातावरण खुशनुमा रहेगा। सभी सदस्य प्रफुल्लित और खुश रहेंगे। शाम को कोई मनोरंजन और डिनर जैसे मस्ती भरे प्रोग्राम बनेंगे। साथ ही में दोस्तों से बदलते मौसम की वजह से एलर्जी हो सकती है। स्वास्थ्य का ध्यान रखें, आयुर्वेदिक चीजों का सेवन करें। और हाँ, कुछ लोग आलोचना करेंगे, लेकिन कुछ लोग आपके लिए सकारात्मक बातें भी कहेंगे, इसलिए अच्छी बातों पर ध्यान दें। गलत लोगों से रखी हुई अपेक्षाओं की वजह से तकलीफें बढ़ सकती हैं। परिस्थिति जटिल नजर आएगी। आगे बढ़ते समय सतर्क रहना होगा तथा सकारात्मक समय की शुरुआत हो सकती है। समय का अधिक से अधिक फायदा उठाएं और बड़े काम पूरे करें। प्रॉपर्टी से जुड़े लेन देन अपेक्षा के अनुसार आगे बढ़ेंगे। छोटी मोटी गलतियों की वजह से कोई समस्या निर्माण न हो, इस बात का ध्यान रखना होगा। अपनी गलती समझ आने के बाद तुरंत बदलाव करें। साथ ही में दोस्तों, आपको हम यह भी बता दें कि आज आपका आत्मविश्वास, ऊर्जा का स्तर ऊंचा रहेगा। अपने खर्चों पर काबू रखें और आज हाथ खोलकर व्यय करने से बचें। आपकी ज्ञान की प्यास आपको नए दोस्त बनाने में मददगार साबित होगी। कोई आपको दिल से सराहेगा। अगर आप सीधा जवाब नहीं देंगे तो आपके सहयोगी आपसे नाराज हो सकते हैं। अपने जबरदस्त आत्मविश्वास का फायदा उठाएं, बाहर निकलें और कुछ नए संपर्क व दोस्त बनाएं।
आपका जीवन साथी आज काफी रोमानी मिजाज में है तथा बाहर का और खुला खाना खाते वक्त खास तौर पर बचाव पर ध्यान देने की जरूरत है। हालांकि बिना वजह तनाव न लें, क्योंकि यह आपको मानसिक कष्ट दे सकता है। अगर आप घर से बाहर रहकर जॉब या पढ़ाई करते हैं तो ऐसे लोगों से दूर रहना सीखें जो आपका धन और समय बर्बाद करते हैं। अपने मित्रों या संबंधियों को अपना आर्थिक कामकाज और रुपए पैसे का प्रबंधन न करने दें, नहीं तो जल्दी ही आप अपने तयशुदा बजट से कहीं आगे निकल जाएंगे। अपने दोस्त से बहुत लंबे समय बाद मिलने का ख्याल आपके दिल की धड़कन को बढ़ा सकता है। अपने किस मित्र के साथ आज समय बिता सकते हैं, लेकिन इस दौरान आप शराब का सेवन करने से बचना चाहिए, नहीं तो समय की बर्बादी हो सकती है। जीवन साथी के साथ थोड़ा हंसी मजाक, थोड़ी छेड़छाड़ आपको किशोरावस्था के दिनों की याद दिला देंगे। मानसिक शांति प्राप्त करने के लिए आज किसी नदी का किनारा या पार्क की सैर बेहतर विकल्प हो सकता है। और हाँ, आज आप ऊर्जा से लबरेज होंगे। आप जो भी करेंगे उसे आप उससे आधे वक्त में ही कर देंगे जितना वक्त आप अक्सर लेते हैं। आज आप अपने घर के सदस्यों को कहीं घुमाने ले जा सकते हैं और आपका काफी धन खर्च हो सकता है। आपको खुश रखने के लिए आपके बच्चे जो कुछ बन पड़ेगा वह करेंगे। आज आपकी मुस्कान बेमानी है, हंसी में वो खनक नहीं है, दिल धड़कने में आनाकानी कर रहा है, क्योंकि आप किसी खास के साथ की कमी महसूस कर रहे हैं। मशहूर लोगों से मेलजोल आपको नई योजनाएं और आइडिया सुझाएगा। घर के छोटे सदस्यों को साथ लेकर आज आप किसी पार्क या शॉपिंग मॉल में जा सकते हैं। अपने जीवन साथी की नुक्ताचीनी से आप आज परेशान हो सकते हैं, लेकिन वह आपके लिए कुछ बढ़िया भी करने वाला है। साथ ही में दोस्तों, आपकी जीभ तेज है और मस्तिष्क तार्किक है, लेकिन आपकी यह योग्यता आज आपकी असुरक्षित प्रवृत्ति के कारण प्रभावित होगी। हमेशा की तरह बहाव का विरोध करने के स्थान पर उसके साथ चलें। आपको अनुभव से काफी कुछ सीखने को मिल सकता है, जबकि अभिमान से आपको कुछ नहीं मिलेगा। बाद में आप अच्छा और आत्मविश्वास से भरा अनुभव करेंगे तथा आपको आज अपने ऑफिस के काम के कारण बिना बात की चिंता और तनाव रहेगा। आपको यह समझने की जरूरत है कि आप हर किसी को खुश नहीं रख सकते। ऐसा करने की कोशिश से आप व्यर्थ का तनाव ही मोल लेंगे, जिससे आपकी सेहत प्रभावित होगी। इन सब चीजों के स्थान पर आपको काम से छुट्टी लेकर आराम करने की जरूरत है, जिससे आपकी ऊर्जा बनी रहे। आपको अपने मानसिक तनाव को दूर करने के लिए कुछ राहत पहुंचाने वाले व्यायाम करने चाहिए तथा आप जैसा रोमांटिक पार्टनर चाहते थे, आपकी उस इच्छा में अब कुछ बदलाव आ गया है, ऐसा आपको लगेगा। आप अभी बनावटी सा रोमांस कर रहे हैं, लेकिन अब आप इसके बारे में गंभीरता से सोचना शुरू कर देंगे और रोमांस में अपने हमसफर को तलाश करने की कोशिश करेंगे। इससे आपको कुछ समस्याएं हो सकती हैं, क्योंकि अच्छे हमसफर इतनी आसानी से नहीं मिलते। लेकिन आप इन सब चुनौतियों के लिए भावनात्मक रूप आपने हमेशा अपना कार्य बखूबी के साथ किया है और आज आप अपने वरिष्ठ अधिकारियों का समर्थन और अनुमोदन भी जीतेंगे। आपकी ईमानदारी, रचनात्मकता और काम के प्रति समर्पण देखा जाएगा और आपको इसका पुरस्कार, फल या उपहार भी मिलेगा। आज का दिन अपने कार्य से संबंधित प्रतिबद्धताओं का पूरा करने में व्यस्त रहेगा, लेकिन फिर भी आप खुश और ऊर्जावान महसूस करेंगे। और हाँ दोस्तों, आपको आज बहुत सारी चीजों से जुड़े अपने वादों को निभाना है। अपनी सामाजिक, वित्तीय तथा निजी जिम्मेदारियों को निभाने के लिए तैयार रहें। आपके परिजनों, दोस्तों और सहकर्मियों सभी को आपसे मदद की अपेक्षा रहेगी और आप इस दबाव को सह पाने में बिल्कुल समर्थ हैं। आज अपने शब्दों और कामों दोनों ही तरीकों से लोगों की मदद करेंगे तथा अपने आप को धरती से जुड़े कार्यकलाप जैसे बागवानी और प्राकृतिक दृश्यों के बीच सैर करने के लिए प्रेरित करें। आपको अपनी भावनात्मक जरूरतें पूरी करने के लिए अपने अंदर गहरे झांकना होगा। बाहरी चीजों के ऊपर अपना ध्यान लगाकर फोकस करने की अपनी योग्यता को कम न करें। मानसिक शांति और मांसपेशियों को मजबूत करने के लिए योग की प्रैक्टिस करें। साथ ही में दोस्तों, आज कार्य क्षेत्र में आप किसी गलतफहमी का शिकार हो सकते हैं, लेकिन अपने सहकर्मियों की आलोचना न करें। आप ग्रहों के प्रभाव की वजह से तनाव और गुस्से में आ सकते हैं और आप इसकी भड़ास अपने सहयोगियों पर निकाल सकते हैं। इसकी वजह से आपके कार्यस्थल में अनावश्यक और अतिरिक्त तनाव पैदा होगा और यहां तक कि वह आपके स्वास्थ्य को भी प्रभावित कर सकता है। अतः इसे आप दूर रहने का प्रयास करें तथा आप आज होने वाली घटनाओं के कारण और कई तरह की उलटी सीधी सूचनाओं के कारण खुद को उलझन में फंसा हुआ अनुभव करेंगे। इस समय आपका सही मार्गदर्शन आपके मन की आवाज ही कर सकती है। जैसा आपका मन कहता है वैसा ही करें। इससे आपको काफी कुछ सीखने को भी मिलेगा और आप उस दिशा में आगे बढ़ पाएंगे जिस दिशा में आप बढ़ना चाहते हैं। आज आपका भाग्यशाली रंग है भगुआ, नीला तथा हरा और भाग्यशाली अंक है एट और पांच।